अशोकदास का जंग 23 मार्च 1953 को पूरी ओडिसा में हुआ था। मेरिलेंड विश्विद्याले और स्टगर्स विश्विद्याले में एक शोध्र सहयोगी थे। उन्हें 1993 में प्रोफेसर के रूप में पदोनत भी किया गया था। अशोकदास एक भारती अमेरिकी सेधानतिक भौतिक विज्ञानी एक लेखक और भौतिकी के पुरसकार विजिता सिक्षक थे। वो रोचेस्टर विश्विध द्याले में भौतकी के प्रोफेसर और कलकत्ता के भारत के परमानू भौतकी संस्थान भौतकी और भारत के भुवनेश्वर के भुवनेश्वर भौतकी संस्थान के सहायक प्रोफेसर थे उनका शोद सिध्धानतिक उच उर्जा बहुतिकी के छेतर में है वह सुपर सिमेस्ट्री और सुपर ग्रेविटी पर काम करते हैं हाल के सालों में गयर रेखिये पुर्णाक प्रनालियों पर बड़े पैमाने पर काम किया गया जो की ऐसी प्रनाली है जो उनके जटिल सुरूप के बावजूद बिलकुल हलो सकती है उन्होंने यभी परिमित तापमान छेतर सिध्धानतों मानक मौडल के सामानिकर्ण पर सीप्यू लंगन और काटम छेतर सिध्धानत और स्ट्रिंग सिध्धानत में समस्याओं को शामिल करने पर काम किया उन्होंने दुनिया भर के भौतिक विंदों के साथ व्यापक रूप से प्रकाशित किया लाटन अमेरिकी भौतिक विंदों के साथ उनके विशेश रूप से मजबूत सहयों को अच्छी तरह से जाना जाता है। वास्तम में उन्होंने अकेले ब्राजील के भौतिक विदों के साथ 100 से अधिक प्रकाशित शोद पत्रों का अध्यन किया। 2002 में दासको अमेरिकन फिजिकल सोसाइटी का एक साथी भी बनाया गया था। सूपर ग्रेविटी पुर्णांग मॉडल और परिमित तापमान छेतर सिधान के छेतरों में उनको उनके योगदान के लिए जाना जाता है। दोस्तों उन्हें 2006 में ब्राजील में भौतिकी पढ़ाने के लिए फुन प्राइट छात्रवित्ती से सम्मानित किया गया। विलियम एच रिकर युनिवर्सटी अवर्ड फोर एक्सिलेंस इन ग्राजुट टिचिंग उन्हें 2006 में मिला। दोस्तों आईए अब आपको उनके कुछ किताब और मोनोग्रॉफिक के नाम बताते हैं। विए खान पर विद्यू चुम्ब के दूसरा समस्करन विश्वेज्यानिक प्रकाशक द्वारा। दोस्तों ये विद्यू आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथी विद्यू को लाइक या शेयर करना ना भूले। इसे तरह के तमाम रोचक और अनसोनी कहानिया सुनने के लिए हमारे चानल को जरूर सब्सक्राइब करें। और साथी बेल आइकन को टैक कर दें। ताकि आपको हर अपडेट मिलता रहे।